Recently PM Modi ने इनोग्रेशन किया सरयू कैनल का, लेकिन क्या आपको पता है कि आज से 40 साल पहले जो सरयू कैनल को बनाने का खर्चा था मात्र 100 करोड़ रुपया आने वाला था, लेकिन यहाँ पर ये 40 साल का डिले कर दिया गया, जिससे इसका जो नया कॉस्ट है वो 10,000 करोड़ रुपीस है। यानी इतना बड़ा इजाफा सिर्फ डिले हुआ प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने में इसके कारण, क्योंकि इसमें इन्फ्लेशन ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर दिया और प्रोजेक्ट के कॉस्ट को एकदम से हाइक कर गया। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि इसी तरीके से भारत में 1700 प्रोजेक्ट्स हैं जिनका जो तकरीबन लॉस है वो 38 बिलियन डॉलर आ रहा है, क्योंकि इसमें भी इसके इंप्लीमेंटेशन में डिले हो गया। फर्दर मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि इस डिले को हम कम कर सकते हैं अगर गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी में कुछ चेंजेस करे। और क्या चेंजेस हैं वो पॉलिसी में, तो सबसे पहले गवर्नमेंट ये ठान ले कि वो आगे कोई भी न्यू प्रोजेक्ट अनाउंस नहीं करेगी जो डिपार्टमेंट के एक सेट कोटा होगा प्रोजेक्ट अनाउंस करने का। अगर वो सेट कोटा पूरा कर लिया गया है डिपार्टमेंट के द्वारा प्रोजेक्ट अनाउंस करके, तो फर्दर न्यू प्रोजेक्ट को ना कह दिया जाए। उसके बाद से एक मंथली रिव्यू रिपोर्ट सिस्टम बनाया जाए जिसमें हर प्रोजेक्ट पर कितना काम हुआ इसको रिव्यू किया जा सके। इसके अलावा दोस्तों पब्लिक को भी इसमें स्टेक होल्डर बनाया जाए। पब्लिक को स्टेक होल्डर बना करके जो पब्लिक होगी वो अगर सवाल जवाब करेगी गवर्नमेंट से, अकाउंटेबिलिटी डिसाइड करेगी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की, तो काम में तेजी आएगी। साथ ही साथ दोस्तों एक फ्लैश रिपोर्ट का प्रोविजन बना दिया जाए। अगर फ्लैश रिपोर्ट का प्रोविजन बनेगा तो फ्लैश रिपोर्ट में ऐसी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स को हाईलाइट किया जाएगा जो एक्चुअली डिले हो रही हैं, और इससे अथॉरिटीज़ को फ्लैग कर दिया जाएगा उन प्रोजेक्ट्स को जिस पर अथॉरिटीज़ का ध्यान दोबारा उन प्रोजेक्ट्स पर जाएगा और उस पर काम शुरू हो सकता है। इसके अलावा एक ये इंपॉर्टेंट प्रोविज़न बनाया जाए कि हर लेवल पर जो डिसीजन लेने का टाइम फ्रेम होगा वो मैंडेटरी होगा, आपको उसी लिमिटेड टाइम में अपना डिसीजन लेना है और ये हर अथॉरिटी के लिए होगा, from bottom to top, even prime minister भी इसमें इंक्लूड होने चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों real time data monitoring system बनाया जाए और इसे गवर्नमेंट पब्लिक कर दे पूरी तरीके से, ताकि कोई भी इसको आकर देख सके। अगर ये स्टेप्स इंप्लीमेंट किए जाते हैं तो ये जो 38 बिलियन का लॉस हुआ है हमें 1700 प्रोजेक्ट के कारण, ये एक्चुअली नहीं उठाना पड़ता अगर इसको पहले इंप्लीमेंट कर दिया गया होता। लेकिन जो मेन सिचुएशन है वो ये है कि आगे अगर इसको हमें रोकना है तो हमें चाहिए कि हम इसको फटाफट इंप्लीमेंट करें। अगर आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा यूपीआई आईडी डिटेल और अकाउंट डिटेल स्क्रीन पर दिया हुआ है, आप इस पर पेमेंट कर सकते हैं।
और दोस्तों वीडियो के एंड में आपसे एक फाइनल रिक्वेस्ट, अगर आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं नीचे दिए गए बैंक डिटेल्स पर, और आपके इस सपोर्ट के लिए हम आपके अत्यंत आभारी होंगे।
आपके पेमेंट के थ्रू, आपके कंट्रीब्यूशन के थ्रू हम और अच्छा कंटेंट बनाने के लिए मोटिवेट होंगे। Thank you.
Thanks to all of you for watching this lecture till end.